Nazar India news में आपका इस्तकबाल है। जैसे कि आप जानते हैं, कुछ ही दिनों पहले एनसीपी के मुंब्रा कलवा अध्यक्ष जनाब शमीम खान साहब को ठाणे महानगर पालिका की परिवहन समिति का सदस्य चुने जाने पर मुंब्रा में पार्टी की तरफ से बड़ा जश्न मनाया गया। एनसीपी के बहुत से नगर सेवकों ने शमीम खान साहब का अपने अपने ऑफिस पर बुलाकर सत्कार किया, लेकिन उससे कुछ दिनों पहले ही टोरेंट पावर नामी बिजली की प्राइवेट कंपनी मुंब्रा में आ गई थी, जिसके खिलाफ जनाब शमीम खान और उनकी पार्टी ने एक बड़ा आंदोलन किया था और दावा किया था कि टोरेंट अगर मुंब्रा में आया तो मेरी लाश पर से आएगा, लेकिन अब वो बिल्कुल खामोश हैं। उन्होंने यह भी कहा था कि अगर टोरेंट आया तो मैं फांसी लगाकर खुदकुशी कर लूंगा। मुंब्रा कौसा के सीनियर लीडर और ठाणे के पूर्व मेयर जनाब हाजी नईम नज़ीर खान साहब ने उस वक्त कहा था कि टोरेंट मुंब्रा में जरूर आएगा और तब मैं शमीम खान के लिए अलामती तौर पर फांसी का फंदा भी ले जाऊंगा। इसके जवाब में शमीम खान ने कहा था कि अगर नईम नज़ीर खान साहब का दावा गलत हुआ तो उन्हें अपना बंगला मिराज मंजिल किसी गरीब आदमी के नाम करना होगा। टोरेंट के आने के बाद दोनों नेताओं की ये पुरानी लफ्जी झड़प लोगों में चर्चा का विषय बनी हुई है। सोशल मीडिया पर शमीम खान से टोरेंट के बारे में सवाल किए जा रहे हैं, लेकिन एनसीपी पार्टी पूरी तरह से चुप है। इसके अलावा मुंब्रा कलवा के विधायक और महाराष्ट्र राज्य के गृह निर्माण मंत्री जितेंद्र आव्हाड की तरफ से भी कोई बयान नहीं आया है। बता दें कि टोरेंट पावर बिजली सप्लाई करने वाली एक बदनाम जमाना निजी कंपनी है, जिसकी बदौलत भिवंडी शहर के कारोबार की रीढ़ की हड्डी समझी जाने वाली पावर लूम इंडस्ट्री तकरीबन खत्म हो गई है और इसके खिलाफ लोगों में काफी गुस्सा पाया जा रहा है। भिवंडी के नए चुने गए विधायक रईस शेख ने भिवंडी से टोरेंट हटाने का वादा किया था। देखना है कि वो अपना वादा पूरा करते हैं या नहीं। खैर, मुंब्रा कौसा जैसे शहर में जहां मिडिल क्लास तबके से ताल्लुक रखने वाले लोगों की तादाद ज्यादा है, टोरेंट कंपनी को लेकर लोगों में बेचैनी पाई जा रही है। टोरेंट पावर के केबल बिछाने का काम जोरों पर है, लेकिन किसी भी नेता की तरफ से कोई भी खास प्रतिक्रिया अब तक नहीं आई है। क्या सिर्फ चंद लोगों के बिजली का बिल सही तरीके से न भरने की वजह से पूरे शहर पर टोरेंट को लाद देना सही है? सवाल ये भी पैदा होता है कि महंगाई के इस दौर में बिजली विभाग के इस निजीकरण से लोगों की जेबों पर जो इजाफी बोझ पड़ेगा उसका जिम्मेदार कौन होगा? मुंब्रा में मौजूद सभी सियासी पार्टियों को एक बार एकजुट होकर इसके बारे में सोचना होगा। अपने शहर और आसपास की खबरों के लिए देखते रहिए नज़र इंडिया न्यूज़। हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें। शुक्रिया।